नसों में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम के लिए एक हर्बल चाय बनाना बता रहा हूं दोस्तों। नसों में ब्लॉकेज हो जाने से उस जगह पर भयंकर दर्द रहने लग जाता है, सूजन रहने लग जाती है, नसें नीली पड़कर उनके गुच्छे बनने लग जाते हैं जो बहुत तकलीफ देते हैं। जब हमारी नसों की ब्लॉकेज खुल जाती है ना, तो ऐसा आराम मिलता है दोस्तों जैसे खोया हुआ चैन वापस मिल गया हो। मतलब हर टाइम जो दर्द और तकलीफ के साथ जीना पड़ता था उससे छुटकारा मिल जाता है पूरी तरह से। इसलिए नसों की ब्लॉकेज खोलना बहुत जरूरी होता है, तभी लाइफ का मजा ले सकते हैं। तो जब नसों में ब्लॉकेज हो जाती है ना दोस्तों, तो कई कारण होते हैं इसके, जैसे खून गाढ़ा हो जाता है तो नसों में जमा रहने लग जाता है, जिससे नसों में ब्लॉकेज हो जाती है। खून साफ नहीं है, खून में गंदगी है, तो उससे भी नसों में ब्लॉकेज हो जाता है। चिंता में रहते हैं, तनाव में रहते हैं, तो उससे भी नसों में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम पैदा हो जाती है। तो ये नसों की ब्लॉकेज खोलने के लिए जो आपको चाय बनाना बता रहा हूँ ना, ये पीते ही आपकी नसों की सारी ब्लॉकेज खुल जाएगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, मैंने यहाँ पर लिया है मेथी दाना। जो हरी मेथी होती है ना दोस्तों, उसी का बीज होता है ये मेथी दाना। सब्जी अचार वगैरह का स्वाद बढ़ाने के लिए रोजमर्रा में इसको हम काम में लेते ही हैं। ये वही मेथी दाना है। ये कितना लेना है, तो यहाँ पर हम एक चम्मच मेथी दाना लेंगे। आप इस तरह से ये जो मेथी दाना लेंगे, इसको कई तरह से काम में लेते हैं। यहाँ पर हम इस एक चम्मच मेथी दाना को एक कटोरी पानी में भिगोकर काम में लेंगे, जिससे मेथी दाना की सारी गर्मी निकल जाएगी और ये गर्मियों में भी गर्म नहीं करेगा। तो पानी मैंने डाल दिया है और इसको दो तीन घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ देंगे। नुस्खा बनाने के लिए एक चीज जो हम लेंगे वो है दोस्तों दालचीनी। दालचीनी ये इस तरह की दालचीनी के पेड़ की छाल होती है जो हर किराना की दुकान पर मिलती है। मसाले के रूप में घरों में हम इसका इस्तेमाल खूब करते हैं। यहाँ पर हम तीन चार टुकड़े दालचीनी के मिक्सी में या खरल, इमाम दस्ते वगैरह में डालकर पीस लेंगे। नसों की ब्लॉकेज खोलने के लिए, नसों के रोगों को जड़ से खत्म करने के लिए, हड्डियों के दर्द को खत्म करने के लिए, मांसपेशियों की ऐंठन दूर करने के लिए दालचीनी रामबाण चीज है। इसलिए आपको दालचीनी का यूज जरूर करना चाहिए। ये देखिए, दालचीनी को हमने पीस कर इसका पाउडर बना लिया है। एक कटोरी में इसको निकाल लेंगे और नुस्खे में आगे काम में लेंगे। नुस्खा तैयार करने के लिए एक चीज आपको यहाँ पर लेनी है, अदरक का पाउडर यानी सौंठ का पाउडर। अदरक को जब सुखा लेते हैं तो उस सूखी हुई अदरक को ही सौंठ कहते हैं और उसको पीस कर सौंठ का पाउडर बनाया जाता है, जिसे हम इंग्लिश में ड्राई जिंजर पाउडर भी बोलते हैं। ये आपको बड़ी आसानी से मार्केट में मिल जाता है। सौंठ हमारी नसों में खून के दौरे को तेज करता है, हड्डियों के दर्द को ठीक करता है, फिर चाहे घुटनों का दर्द हो, कमर दर्द हो या एड़ियों का दर्द हो, गठिया की प्रॉब्लम को ठीक करता है, इन सबको ये ठीक कर देता है। तो ये भी हम काम में लेंगे।
अब नुस्खा बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने गैस पर एक पैन रख लिया है। इसमें हम डालेंगे ये भीगा हुआ मेथी दाना, जो अभी हमने भिगो कर रखा था, वो सारा पानी और मेथी दाने के साथ हमने इस भगोनी में डाल दिया है। इसके बाद इसमें हम डालेंगे ये एक चौथाई चम्मच दालचीनी का पाउडर, जो हमने अभी कूट पीस कर बनाया था। फिर उसके बाद हम डालेंगे ये आधा चम्मच अदरक का पाउडर, यानी कि सौंठ का पाउडर। ये सब चीज़ें डालने के बाद हम इसमें ऊपर से एक गिलास पानी भी और डाल लेंगे। साथ में एक चीज़ और डालेंगे और वो चीज़ है ये एक चुटकी हल्दी पाउडर। ये हल्दी आपको एक चुटकी ही डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी है। हल्दी भी नेचुरल पेन किलर होती है, जो हमारे शरीर में किसी भी तरह की सूजन को कम करती है, दर्द को ख़त्म करती है। सारी चीज़ें डालने के बाद इसे गैस पर उबलने के लिए रख दिया है। खूब अच्छी तरह से हमें इसे उबालना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि पानी का कलर कितना चेंज हो गया है और इतना उबालने के बाद सभी चीज़ों का सत इस पानी में अच्छी तरह से आ गया है। दालचीनी और सौंठ की बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग गई है। अब ये पीने के लिए तैयार हो गया है। हम यहाँ इसे चाय की तरह छलनी से छान लेंगे। किसी भी कप में या गिलास में इसे छान लीजिए तो इतनी खूबी वाली और बहुत ही बढ़िया चाय बन करके तैयार हो गई है। इसे कब और कैसे लेना है? आप इसे दिन में कभी भी पी सकते हैं, किसी भी टाइम पी सकते हैं। जैसे चाय पीते हैं वैसे ही इसको भी गर्म ही पीना है। आपको अगर दिन में टाइम नहीं मिलता हो तो फिर आप इसे रात को सोते टाइम भी पी सकते हैं। एक दिन छोड़कर एक दिन आपको इसे पीना है। दो हफ्तों तक इस तरह आपको इसे पीना है। इस रेमेडी के यूज से नसों की सारी ब्लॉकेज पूरी तरह खुल जाएंगी, एक भी ब्लॉकेज नहीं रहेगी। नसों की कमजोरी, नसों की सूजन, वेरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम, ये सब भी बहुत ही आसानी से ठीक हो जाएंगी। आपका खून भी गाढ़ा नहीं रहेगा, पतला हो जाएगा और शरीर के सारे दर्द खत्म हो जाएंगे। मेरे ऐसे ही videos jaipurthepinkcity channel पर देखते रहिए।